देखिए, एक खबर है जो अखबारों के अंदर छपी है, जिसमें जेएलएन अस्पताल के अंदर जो कोरोना महामारी के दौरान जांच होती है उसके ऊपर सवाल उठाए गए थे और उन्हीं सवालों के ऊपर अजमेर के कलेक्टर विश्व मोहन शर्मा का बयान आया है।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9.
उन्होंने इस तरीके की जो खबरें हैं उसको भ्रामक बताया है, इन खबरों से बचने की सलाह दी है आम जनता को। और कलेक्टर ने ये भी कहा है कि जो मेडिकल के स्टैंडर्ड पैमाने होते हैं, जो तय मापदंड हैं, उन मापदंडों को पूरी तरीके से अजमेर के जवाहरलाल नेहरू अस्पताल के अंदर पूरी तरीके से उनकी पालना की जाती है। अजमेर के कलेक्टर विश्वमोहन शर्मा ने स्पष्ट तौर पे जब मीडिया ने सवाल पूछा उनसे इस पूरी खबर के ऊपर कि जेएलएन के अंदर जांच रिपोर्ट पर कई सवाल खड़े हो रहे हैं, तो उस पर उन्होंने स्पष्ट मेडिकल लैब का और स्टैंडर्ड नियमों का तय जो नियम है उनका हवाला दिया है। उन्होंने कहा है कि इस तरीके से कोई भी रिपोर्ट सार्वजनिक सार्वजनिक नहीं की जाती है। जैसे कि मान लीजिए इस केस के अंदर बताया गया कि कोरोना से संबंधित जो व्यक्ति था, तेईस वर्षीय जो युवक था और उसके परिवार का जो मसला था, जिसमें ये कहा गया कि जो पहली रिपोर्ट थी वो नेगेटिव आई थी, उसमें कलेक्टर ने स्पष्ट किया है कि तय नियम है जिसमें दो चरणों के अंदर ये पूरी जांच की जाती है और उस जांच के बाद ही किसी रिपोर्ट में किसी आ, रिपोर्ट के आधार पर यह पता, बताया जाता है कि व्यक्ति को, संबंधित व्यक्ति को कोरोना है या नहीं है। यहाँ पर प्राथमिक तौर पर जेएलएन के अंदर जो जांच होती है वो एक अलग तरीके के तय मापदंडों पर होती है और उसके बाद में उस रिपोर्ट को यहाँ के जो सैंपल लिए जाते हैं उन सैंपल्स को जयपुर भेजा जाता है। दोनों ही सैंपलों के बाद में रिपोर्ट जारी होती है, तब ये कहा जाता है कि किसी को कोरोना है या नहीं है। इसीलिए कोई भी अगर जो प्राथमिक रिपोर्ट के आधार पर अगर कोई खबर छप रही है या कोई फैसला ले रहा है कि उसको कोरोना है या नहीं है, तो वो बिल्कुल भी गलत है और भ्रामक है। और ऐसी खबरों से बचने के लिए भी अजमेर के कलेक्टर ने निवेदन किया निवेदन किया है। उन्होंने कहा है कि आम जनता ऐसी खबरों के ऊपर किसी प्रकार से ध्यान ना दें। जो मेडिकल के तय नियम हैं और जो मापदंड है उनकी पूरी पालना इस वक्त अजमेर का जवाहरलाल नेहरू अस्पताल कर रहा है और हम कोरोना वायरस महामारी से संबंधित जितने भी मामले हैं उसके अंदर किसी प्रकार की कोताही नहीं बरत रहे हैं।
बिल्कुल ही मतलब गलत है। जो भी जांच हो रही है बिल्कुल सही हो रही है और ये वेरिफिकेशन के लिए हम लोग जयपुर भेजते हैं और वहाँ से वेरिफिकेशन होने के बाद ही डिक्लेयर होता है। तो वेरिफिकेशन का प्रोसेस है, उनका एक स्टैंडर्ड प्रोसीड्योर बना हुआ है, उसके बाद ही होता है। ये बिल्कुल नहीं नहीं ये इस तरह की कोई भी भ्रामक बात नहीं फैला है। मैं आपसे आग्रह कहता हूँ कि मतलब ये आप मीडिया में या इस तरह से ये बात आज चल रही है कि यहाँ पे तो निगेटिव निगेटिव आता है पर जयपुर में पॉजिटिव होता है, ये बिल्कुल ही सरासर गलत बात है। वेरिफिकेशन होता है, जो भी ऐसे डाउटफुल केसेस होते हैं जिनका वेरिफिकेशन करना ज़रूरी है, उस ऐसे ही केसेस को जयपुर भेजा जाता है।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं।
इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छः। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।